नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आज हम बात करेंगे गुड़हल के पुस्प की गुड़हल का फूल तंत्र बिग्यान में बहुत महतोर रखता है सास्त्रों में बताया गया है कि गुड़हल का पुस्प मा काली को सबसे प्री है जो भक्त लाल गुड़हल के फूलों से नियमित मा दुर्गा या मा काली की पूजा करता है उसके सत्रू कभी भी सर नहीं उठा सकते गुड़हल का पुष्प नकात्मक उर्जा से भी रक्षा करता है माननेता है कि धन दौलत नौकरी कारोबार फैमली लाइप में परिसानी हो तो भी गुड़हल का पुष्प आपक के तोर पर उस बेक्ति को खिला दें जिस पर नकात्मक प्रभाव है गुड़हल का फूल खिलाने से नकात्मक प्रभाव समाप्त हो जाता है यहां तक कि अगर आपको कफपित्त की समस्या है तो गुड़हल का पुष्प खाना आयुर्वेद में लावकारी माना गया है सिद्ध कुझी का स्त्रोत का पाट करें हर बाधा टल जाती है और हर कारे में सफलता मिलती है शुकरवार के दिन अगर मा लक्षमी को ए गुड़हल का पुष्प नियमित रूप से अर्पित करना सुरू कर दें और मिस्री का भोग लगाए तो धन की कमी कभी नहीं होती बर दे रहिएगा गुड़हल का पुष्प यूं तो देवी को बहुत पसंद है लेकिन अगर भगवान सुरी को नियमित रूप से आप जल में गुड़हल का पुष्प डाल कर अर्पित करें तो बड़े से बड़े सत्रू भी घुटने टेक देता है आज हम आपको जो पारी उपाए है गुड़हल का पुष्प ना सिर्फ पूजा पाठ में बलकि आप अपने बालों को बहतर बनाने के लिए भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं तो आज हम आपको बहुत सारी बाते बताएंगे कि कौन से देवी देवता को पसंद है और कौन सी मनुकामना ले हो गया है तो ऐसे में देशी नुस्का में अगर आप गुड़हल के पुष्प का प्रयोग करें तो यकिन मानिए आपका बाल गिरना भी बंद हो जाएगा और लंबा घरना भी हो जाएगा पर कैसे करेंगे दिए बालों में अगर चमक हो गई है या फिर आपके बाल ब बाल के सिरे तक यानिकी पूरे बालों में लगाना इसकी में भी सुखने दे घंडा करी बार रहने दे उसके बाद नॉर्मल पानी से आप दोले कम से कम सब्सक्राइब आपके बाल सिल्की हो जाएंगे और रुखापन भी खत्म हो जाएगा आप चाहें तो सेंपू की है वह भी दूर होती है आप जैसे कि अगर आप रुसी से बहुत परिसान है तो गुड़हल के फूलों को पीस लें और मेहनी के पॉड़र में नीम्बू का रस मिलाकर इसको जोड़ों में लगाकर करें एक घंडा चोड़े इसके बाद धोलें ऐसा आप सबता में दो तीन पूलों से कौन से भगवान को इस पूसरों से आप मना सकते हैं कौन से लुघवान को सबसे ज्यदा परी है कौन सी मनोकामना कूर्ण होती है चले जानते हैं विस्तार से पूजा पाठ में पूष्ब एक अलग अस्थान होता है और विसेस महत्व होता है तो किस भगवान को कौन सा पुस्प चढ़ाना चाहिए और देवियों की पूजा में लाल रंग के फूल का चुकि महत्व जादा है हलाकि अगर हम बात करें गुड़हल के पुस्प की तो दिखने में जितना खुबसुरत होता है उतना ही जादा आपके सत्रों से आपकी रक्षा भी करता है तो मा लक्ष्मी मा दुर्गा दोनों की ही गुड़हल पुस्प बहुत पसंद है और अगर मातारानी को आप निते दिन गुड़हल का पुस्प अरपित करें तो मनो कामनाय तो पुर्ण होती है साथ ही सा आपके सत्रू भी सांद रहते हैं लेकिन मंगलवार को अगर आप हनवान जी को गुड़हल का पुस्प अरपित कर दें तो आपकी जो भी मनोरत है वह बहुत चल्द पूर्ण होती है मा दुर्गा को नियमित रूप से अरपित करें तो सत्रू तो सांद रहते हैं लेकिन अगर अगर आप गुड़हल के पुस्प से प्रसंद हो जाते हैं आपके कुंड़ली के हर दोस को समावत कर देते हैं तो गुड़हल के पुस्प से दिरगायू और आरोग्य की प्राप्ती होती है वैसे ये भी कहा जाता है कि गुड़हल के पुस्प को अगर आप इसका इस्तेमाल हरवल्टी बना कर पिए तो आपका सरीर मजबूत होता है इम्यून सिस्टम मजबूत होता है और आप उबालकर इसका काढ़ा बना कर पीच सकते हैं फाइदा होगा हलांकि दिखे दिल के मरीज के लिए भी बहुत अच्छा माना गया है सर्दियों से भी राहत दिलाता है और मां दुरगा का वास माना गया है गुड़हल के होता है और अंकुरन के मध्य में राहु का और अंथ में सनी का बारत होता है तो पुष्प के बीज में चंद्रमा की उपस्तिती मानी गई लेकिन अगर हम वास्तु की बात करें तो वास्तु की दृष्टी से भी गुढ़हल का पुस्प अगर अपने घर में लगाते हैं तो बहुत सुभ है और घर में गुलदस्ते में लगा गुढ़हल का पुस्प परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम बढ़ाता है अपना अपन कौन से पुस्प अरपित करना चाहिए ये भी बहुत जरूरी होता है जानना वैसे तो गुड़हल का पुस्प बहुत सारे रंगों में आता है लेकिन जो आज हम परियोग करने वाले हैं वह होगा लाल रंग का गुड़हल का पुस्प मालक्षमी भगवान गनेश जी मादु दुर्गा सब को पसंद है हनुमान जी को भी गुर्हल का पुस्प पसंद है आगर हनुमान जी यह म दूरगा को आप गुर्ण का पुछमी को अरपिद करें तो सुख और दिए में सद्प बढ़ती है घर्ण prevail पिड़ाएं सांत हो जाती है परिसान नहीं करती दूसरी तरफ सुरी देप की उपासना में भी गुड़हल का पुस्प का प्रियोग करने का विधान है सत्रु बिरोधी चाह कर भी आपका कुछ नहीं बिगार सकते और आपका उम्रे लंबा होता है आप स्वास्त आपका अच होता है और पुस्प का जो हरे रंग का भाग है पुस्प के हरे रंग का भाग जो होता है न उसमें बुद्ध और केतु होते हैं जहां केसरिया है वहां पर मंगल है अब गुड़हल के रक्तवर्ण में सूर्य का परतिनी दित्त है और पुस्प की जहां से उत्पत्ती होती है वहां गुरु का वास होता है अंकुरन के मद्ध में राहू और अंत में सनिदेव होते हैं वहीं पुस्प के बीज भाग में चंद्रमा है अब वास्तु की दिश्टी से भी गुड़हल का पुस्प बहुत सुमाना जाता है अगर घर के घर में आप गुल्दस्ते में होंगे तो चुकि आज हम बात कर रहे हैं गुड़हल के पुस्प के परियोग की वह एक ऐसा परियोग जो आपको हर किसी पर राज करने के काबिल बना देगा करेंगे क्या देखिए किसी भी रभीवार के दिन ये परियोग आप करें भगवान स्रीहरी गनेश को आठ पुस्प याद रखिए अब इसको अगले दिन उठाईए जब फिर से पुजा करने के लिए सुसाफ करेंगे ना उठाईए और सूरी की रोसनी में रखिए ज्यादा नहीं आधा एक घंटा फिर उसको च्छाओं में सुखाईए इस तरह से आप दो-चार दिन में जब वह पुस्प सूख जाए तब इस पुस्प को आप पॉडर बढ़ना लें इसमें थोरा सक कपूर एक दो-चुटकी सिंदूर मिक्स कर लें अब ये आपका वसी करन तिलक तियार हो गया अब ये तिलक आप जब भी लगा कर कहीं भी जाएंगे आपका एक तो लोग आपका विर होता है तो इसमें उन भगवान की सकती है और गनेज जी जो बुद्धी के देव हैं उनको अर्पित करने के बाद इस पुस्प का और भी ज्यादा पावर बढ़ जाता है पडियोग करें नियमित रूप से तिलक लगाएं इसका प्रभाव जल्द ही दिखने लगेगा हम आ आनिवाद